दोस्तों R Maurya चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज की टॉपिक है कि हम जब बाहर जाते हैं, छुट्टियाँ मनाने जाते हैं, पिकनिक पे जाते हैं, नया साल मनाने जाते हैं, तो किस तरह का प्रिपरेशन करना चाहिए और करके जाना चाहिए। दोस्तों अक्सर ऐसा देखा जाता है कि हम ज़्यादातर अपने कपड़ों की पैकिंग करते रह जाते हैं या खाने की पैकिंग कर, करते रह जाते हैं। तो पहली चीज़ है कि ये बात तो अच्छी है कि पैकिंग करनी चाहिए खाने के कपड़े की, लेकिन पहली चीज़ ये है दोस्तों कि ये बिल्कुल चेक करना चाहिए कि हम किस महीने में जा रहे हैं और किस जगह पे जा रहे हैं। अगर हम ठंड के महीने में जा रहे हैं और जिस जगह पे जा रहे हैं वहाँ का भौगोलिक, वहाँ की स्थितियाँ क्या हैं, वहाँ का एटमॉस्फेयर क्या है, इस समय क्या चल रहा है, ये सब जानते हुए वैसी पैकिंग करना चाहिए। अगर गर्मी के दिनों में जा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि हम जहाँ पर हैं वहाँ पे बहुत भीषण गर्मी पड़ रही है या नहीं पड़ रही है, और जहाँ जा रहे हैं वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है तो इसकी जानकारी भी रख लेनी चाहिए। आजकल बड़ा आसान है दोस्तों कि मौसम विभाग से हम तुरंत इसकी जानकारी रख सकते हैं, गूगल के थ्रू हम इसकी जानकारी रख सकते हैं। तो अगर आप ठंड के महीने में कहीं जा रहे हैं तो अपने गर्म कपड़े रखिए, अपने रोज़मर्रा के जो सामान हैं उसको रखिए, अपने साज सज्जा के जो सामान है उसको रखिए, और साथ में चाहे आप भले ही कोई होटल बुक कराए हों, आपको लगता है कि सारी सुविधा मैंने पहले से ही ले रखी है, लेकिन नहीं, आप वहाँ पर स्लीपिंग बैग ज़रूर रखिए, क्योंकि हर जगह का एटमॉस्फेयर अलग-अलग होता है और जहाँ पर हम हैं वहाँ से कहीं बहुत ज़्यादा वहाँ ठंड तो नहीं है और हर जगह पे आपको होटल उपलब्ध नहीं रहेगा। दोस्तों इसी तरह से अगर हम गर्मी में कहीं जा रहे हैं, टूर कर रहे हैं, या हम बरसात के महीने में कहीं टूर कर रहे हैं, तो दो चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। पहली चीज़ होती है कि छतरी ज़रूर रख लें। आजकल बहुत ही स्मार्ट छोटी-छोटी छतरियाँ आई हुई हैं जो हमारे छोटे बैग में रखे जा सकते हैं, हम तो एयर बैग लेकर चलते हैं, तो छतरी रख लें। और दूसरी चीज़ दोस्तों कि एक्स्ट्रा टावल को ज़रूर रख लें, वो बरसात में भी बहुत काम करने वाली चीज़ होती है, क्योंकि जब भी हम थोड़े से भीगे रहते हैं या तो मॉइस्चर फील करते हैं तो उससे हम अपने को ड्राई कर सकते हैं। सेकेंडरी अगर हम गर्म माहौल में जा रहे हैं, गर्मी में हैं, तो उससे पसीना पोंछने के लिए और बॉडी को बार-बार क्लीन करने के लिए वो एक तरह का मेडिकेटेड चीज़ें हो जाती हैं जो हमें हमारी बीमारियों से बचा देती हैं। दोस्तों तीसरी चीज़, जब आप पैकिंग करते हैं, खाने का पैकिंग करते हैं, तो आप फटाफट स्टील के किसी भी आ, पार्ट में, बर्तन में आप पैकिंग कर लेते हैं, लेकिन यहीं से हमें बीमारियों का बहुत सारा कारण मिल जाता है। जानते हैं, ये जो ड्राई आइटम होते हैं जो हम खाना बना के लिए जाते हैं, इनको भी कभी स्टील के आ, पार्ट में, बर्तन में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ये जैसे 48 घंटे बीतते हैं इसमें बहुत सारे जर्म्स डेवलप हो जाते हैं और यहीं से फूड पॉइजनिंग की शुरुआत होती है। जो फंगस लग जाते हैं तो ये हमें दिखाई नहीं देते, क्योंकि दिखाई तो तब देते हैं जब बहुत ज़्यादा मतलब खाना ख़राब हो जाता है। लेकिन ख़राब होने के पहले एक स्टेज होता है जिसमें फंगस लग जाते हैं या वो फूड पॉइजनिंग उसमें हो जाते हैं, बैक्टीरिया उसमें डेवलप कर जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में हमेशा आपको एक अलग जो कंटेनर होता है, आप देखते हैं एयर टाइट बहुत सारे आजकल आए हुए हैं मार्केट में। दूसरी चीज़ जो आई हो है एक पो, पोइल वो आती है, फाइल की तरह होती है, बहुत ही स्पेशल होती है फोइल, जिसके नाम से अगर आप मार्केट में ही मांगेंगे कि मुझे फोइल दीजिए तो वो ले लीजिए। उसमें आप अच्छे से अपने खानों को बिल्कुल पैक कर लीजिए। बहुत गीली चीज़ को आप सिर्फ 24 घंटा रख सकते हैं, इससे ज़्यादा मत रखिए और उसको आप किसी चीज़ में भी आप पैक करके यूज कर लीजिए। इसके साथ साथ दोस्तों आप बच्चे बहुत अच्छी क्वालिटी का खाने के लिए चीज़ें लीजिए, क्योंकि हम देखते हैं अक्सर लोग किसी पेपर में खाना शुरू कर देते हैं या किसी बहुत ही कागज़ जैसे बने हुए प्लेट में खाना शुरू कर देते हैं। तो अच्छे आप प्लेट का इस्तेमाल करिए जो आजकल स्टरलाइज पेपर के ही बने रहते हैं, जो आप देखते होंगे कि एल्युमिनियम का चमकदार जो प्लेट बने होते हैं उसका यूज़ करिए। अब दोस्तों हम सब कुछ तो ध्यान देते हैं, लेकिन सबसे बड़ी जो बात होती है उसके लिए हम केयरलेस हो जाते हैं। मैं बात कर रही हूँ कि अपने हेल्थ का, फर्स्ट एड किट का, क्योंकि कहीं पर भी हम जाते हैं तो जल्दी सारा सामान तो पैक कर लेते हैं, लेकिन छोटे-छोटे टैबलेट या छोटी-छोटी बीमारियों का प्रॉब्लम का सलूशन हम नहीं लेते। अगर हम ट्रेन में होते हैं या कहीं ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ बड़ी आसानी से नहीं मिल सकता, वहाँ बहुत परेशानी उत्पन्न हो जाती है। तो दोस्तों मैं बताती हूँ कि आप जब भी घर से बाहर जाइए, जब भी आप कहीं पिकनिक पर जाइए या परिवार के साथ आप अपनी छुट्टियाँ मनाने जाइए, तो जैसे आपको ज़रूरी है आपके कपड़े, उस उतना ही ज़रूरी है आपका first aid box. और इस बॉक्स में आप कुछ सामान रखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कि क्या-क्या इस बॉक्स में रखना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे हाथों में first aid box है और आप चाहें तो इसे छोटा भी बॉक्स आप बना लीजिए। इसमें कुछ जो बहुत ही ज़रूरी चीज़ें होती हैं, जो टैबलेट्स होते हैं, उसको रखना चाहिए। तो दोस्तों पहली चीज़ होती है कि आप बुखार की दवा रख लें, एंटीपायरेटिक ज़रूर रख लें और पेन किलर रख लें, एंटी एनाल्जेसिक ज़रूर रख लें। और तीसरी चीज़ होती है उल्टी की दवा आप रख लें, गैस की दवा आप रख लें और साथ में आप जैसे सिलाक टाइप का इनो, इस तरह की चीज़ें रख लें। और एक चीज़ और मैं आपको दोस्तों बता दूं कि अगर आप गर्मी के समय में जा रहे हैं कहीं बाहर, तो आप ये ओ आर एस जो डिहाइड्रेशन को दूर करता है, कभी आपको अगर इस तरह की छोटी मोटी दिक्कतें आती हैं तो ये बहुत बड़ा ये रोल निभाता है और आपको डिहाइड्रेशन नहीं होने देगा। यूँ समझिए कि आप हॉस्पिटल में जैसे फ्लूइड चढ़वा लेते हैं, बोतल चढ़वा लेते हैं, तो उसका ये काम मैक्सिमम कुछ कम टाइम के लिए कर देता है, तो इसको आप मत भूलिए। इनो का भी वो रख लीजिए। और दूसरी चीज़ होती है दोस्तों कि आप थोड़ा सा कोई भी क्रीम रखिए, जैसे मेरे पास ये क्रीम रखे हुए हैं, तो आप बिटाडिन टाइप का क्रीम रख सकते हैं और या तो आपके घर में जो भी है वो क्रीम रख सकते हैं। कुछ भी नहीं अगर आपके पास है तो बोरो प्लस अगर आपके पास है तो उसको रख लीजिए। थोड़ा आप बैंडेज रख लीजिए, पट्टियाँ रख लीजिए, थोड़ा सा पट्टियाँ ज़रूर रख लीजिए और थोड़े से आप रुई रखिए। अगर आपके पास पट्टियाँ आप नहीं रखना चाहते हैं तो हैंडी प्लास्ट रखिए। दोस्तों, अपने बैग में आप चीनी नमक तो रखते हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप नींबू नहीं रख पाते। तो अगर ये सब चीज़ें भूल जाते हैं तो इसी के लिए मैंने बताया कि ये काफ़ी कारगर है और उसमें काम आ जाएगा, आपकी छोटी मोटी प्रॉब्लम को ये सॉल्व कर देगा। दोस्तों, कहीं आप गए छुट्टियां मनाने और आपको डायरिया हो गया या थोड़े से कोई बीमारी बुखार आ गया तो आप परेशानी में फंस जाते हैं और आप इंजॉय बिल्कुल नहीं कर पाते, उसी में आप परेशान हो जाते हैं। तो ये छोटे चीज़ को रखने से आप बड़े टाइम को भी बचा सकते हैं और इंजॉय भरपूर कर सकते हैं। दोस्तों, दूसरी चीज़ होती है, मैं आपको बताऊं कि अक्सर हम क्या करते हैं, आजकल तो एटीएम से पैसे ले जाते हैं, लेकिन कुछ पैसे आपको छुट्टे रखना है। जानते हैं ये छोटे छोटे चीज़ बहुत ही बड़ा काम करते हैं। अगर हमें छोटी चीज़ें चाहिए, जैसे पानी चाहिए, बीस रुपया का पानी चाहिए, पाँच सौ की नोट हमने निकाल दी और वहाँ पे वो रिटर्न तुरंत नहीं कर पाते छोटे दुकानदार, तो वहाँ पे मैं समय अपना जो है लॉस हो जाता है और कभी-कभी बड़ी चीज़ें छूट जाती हैं। जैसे आप अगर आप एयरपोर्ट पे जाना है तो एक सेकंड आपके लिए काफ़ी हो जाता है, अगर ट्रेन आपको पकड़ना है तो दो मिनट आपके लिए बहुत काफ़ी हो जाता है। तो ये दो मिनट चार मिनट जो होते हैं इसको बिल्कुल आप संभाल और बचा कर रखिए। तो ये सारी चीज़ पहले से प्लानिंग करना पड़ेगा। दोस्तों, तीसरी चीज़ मैं आपको बहुत ही और स्पेशल बताऊँ, इसका ध्यान ज़रूर आप लोग रखिए कि जब भी आप बाहर जाते हैं, जो भी आपके पास अगर एयर टिकट है, ट्रेन टिकट है, या तो आपके पास जो भी इमरजेंसी आपके पास जो भी कागजात हैं तो उसकी एक कॉपी ज़रूर रखिए। और जो ओरिजिनल कॉपी है वो आप अपने एयर बैग के अंदर, सूटकेस के अंदर रखिए और जो फ़ोटो स्टेट है, जो फ़ोटो कॉपियाँ हैं, उसको दो करा लीजिए। एक तो आप ऊपर के अपने एयर बैग में रख लीजिए और एक अगर आपके साथ और लोग हैं दूसरे लोग को उनके जेब में रख दीजिए, क्योंकि ऐसा करने से अगर आपके साथ कोई ट्रेजिडी होती है, कोई सामान गया गायब होता है या कहीं मिस प्लेस हो जाता है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती। और दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप जहाँ पे जा रहे हैं वहाँ पे होटल अगर आप बुक किए हैं तो थोड़ा सा और ध्यान रखिए। सिर्फ होटल से मतलब नहीं रखना चाहिए कि आपने किस एरिया में होटल आपने बुक कर रखा है और सब कुछ वहाँ पे सारी सुविधाएँ मिल जाएगी। थोड़ा सा आपको वहाँ पर पूछ लेना चाहिए, जो भी मैनेजर बैठे रहते हैं या जो भी वहाँ पे कम्युनिकेशन के काम करते हैं, पूछताछ के काम करते हैं, उनसे पूछ लेना चाहिए कि नज़दीक में यहाँ हॉस्पिटल कहाँ है और ये नज़दीक का पुलिस थाना कहाँ है, क्योंकि अपने को बिल्कुल अलर्ट रहना है। अगर छोटी बातें होती हैं तो सेल्फ हैंडल करना है। अगर खुदा न खास्ता कोई बातें अगर इस तरह की होती है जैसे साथ छूट जाता है अक्सर ट्रेन मिस होने से, या अगर आप किसी चीज़ गाड़ी को बुक किए हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर चार छः लोग साथ में रहते हैं तो एक दो लोग इधर उधर छूट जाते हैं, तो वो सारी चीज़ों को हम सॉल्व कर सकते हैं अगर हम वहाँ नज़दीकी पुलिस स्टेशन का नंबर जान लें, और जो मोबाइल नंबर ज़रूर रख लें और जगह जान लें। अपने होटल का नंबर जानना बहुत ज़रूरी है और उसको अपने पास रखना बहुत ही ज़रूरी है। अब दोस्तों मैं एक चीज़ और बताऊं कि ये सारे चीज़ करते हुए आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है कि जब भी आप अपने एयर बैग को लेकर जाते हैं, सारी चीज़ें आपके एकदम सेट हो गई, तो उस पर आप नाम अपना चिपका दें और उस पर मोबाइल नंबर आप लगा दें। मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे। दोस्तों ये देखिए स्टिकर, इस पे मेरा नाम R Maurya लिखा होगा, मेरा ये मोबाइल नंबर भी है और यहाँ पर इसको चिपका देना है। ये ऐसी जगह पे चिपकाना है कि उस पर ज़्यादा हाथ ना लगे और ये ना ही ख़राब हो, ना फटे, ना निकले। अगर दोस्तों आपके पास पहले से कार्ड है, आपके नाम का कार्ड है एंड आइडेंटिटी कार्ड है, तो आप इसको लगा सकते हैं। एक तो रखने वाला होता है, दूसरे इसको आप अच्छे से कवर कर सकते हैं पेपर से। दोस्तों ये जानते हैं क्यों करते हैं? क्योंकि आपका सामान जहाँ से भी गायब हो जाएगा, अगर ट्रेन से मिसप्लेस हो रहा है, ऑटो से मिसप्लेस हो रहा है, होटल से मिसप्लेस हो रहा है कहीं पर, तो इतने कैमरे लगे होते हैं कि ये बैग नाम ये तुरंत वो ट्रेस हो जाएगा और तुरंत इसकी खबर आप तक दे दी जाएगी, तो बड़ी आसानी हो जाएगी आपका सामान मिलने के लिए।
दोस्तों, फिर कैसी रही आपकी छुट्टियाँ आप ज़रूर बताइए, कैसा रहा आपका पिकनिक ज़रूर बताइए। और मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो कर लेंगे, अगर इसी तरह से पैकिंग कर लेंगे तो बहुत मस्ती करने वाले हैं आप। अभी नया साल 2021 जो लगने वाला है, अगर आप बाहर निकलें तो बिल्कुल दोस्तों ऐसे पैकिंग करिए, अपने बिल्कुल बीमारी, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए और किट को ले जाना ना भूलिए। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ जानकारियाँ ज़रूर मिली होंगी। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, अगर R Maurya चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए, मेरे नए अगर श्रोता हैं, मेरे दोस्त हैं, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ। और ऐसे मैं वीडियो लाती रहती हूँ जो बहुत ही नॉलेजफुल होता है, चाहे वो स्वास्थ्य डिपार्टमेंट से हो या तो इस तरह की जानकारियों के बारे में हो। तो दोस्तों ज़रूर मुझे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइए कि आपको किस तरह का कैसा वीडियो चाहिए। आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।